एक गाउं था, उस गाउं में शाम ढलने के बाद कोई भी गाउं वाला बाहर नहीं निकलता था, क्योंकि उस गाउं में एक भूत या समोसे वाला था, वो भूत रात को गाउं में समोसे लेकर घूमता था, उसके समोसे की खुश्पू पूरे गाउं में फैल जाती थी, खु रात को अच्छे से बंद रखते थे ताकि समोसों के खुश्बू अंदर ना आए एक दिन राजन शेहर से अठारा साल बाद अपने गाउं लोटा था अच्छा मा, तुमसे तो मिल लिया, अब मैं जरा अपने दोस्तों से भी मिलाओं अच्छा जाओ, पर शाम ढलने से पहले घर लोटाना बेटा हाँ मा, ठीक है, मैं जल्दी आ जाओंगा राजन अपने दोस्तों से मिलने चला जाता है, और मिलते ही राजू, याँ, क्या तुम दोनों ने मुझे पहचाना मैं तुम्हारा बचपन का दोस्त राजन, जो शहर पढ़ने चला गया था यार तु, मेरे दोस्त, कितने सालों बाद आया है तु गाओं में अच्छा दोस्तों, हम कितने सालों बाद मिल रहे हैं, चलो, इसी खुशी में कहीं घूम कराते हैं नहीं नहीं, हम नहीं जा सकते, क्यों, क्या हुआ, तुम दोनों घूमने के नाम से इतने डिर्कियों रहे हो क्या तुम्हें नहीं पता, इस काओं में शाम धलने के बाद, घर से कोई नहीं निकलता बाहर पर क्यों? क्या बात है? क्या तुभे नहीं पता? राग के समय कौमे समोसे वाला भूत घुमता है जो भी उसके समोसों की खुश्मू सूंग लेता है वो भूत उसे उठा कर अपने साथ ले जाता है और उसे मार देता है शायद तुम्हे भूत के वारे में कुछ नहीं पता सीलिए तुम भी खिड की दर्वा से अच्छे से बंद करके सोना चलो भाई अब घर चले अंधेरा होने ही वाला है इतना बोलते ही राजू और श्याम वहां से चले जाते हैं ये दोनों भी न कैसी कैसी बातें करते हैं कोई भूत भूत नहीं होता शायद ये दोनों मुझे डराना चाहते हैं अगर कोई ऐसी बात है तो मा से जाकर पूछता हूँ राजन वहां से अपने घर जाता है और अपनी मा को सब बताता है मा आज मैं अपने दोस्तों से मिलने गया था ना तू वो लोग बड़ी अजीब सी बात कर रहे थे कोई समोसे वाले भूत की अगर कोई बात है तू पताओ ना मा अब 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 इस बारे में कल बात करेंगे बिठा अभी रात बहुत हो गई है अभी तू सो जा फिर राजन अपने कमरे में सोने चला जाता है राजन अपने दोस्तों की कही बातों पर ज्यादा भरोसा नहीं करता जो उन्होंने भूतिया समोसे वाले की बात कही थी और वो खिड़की खुली रख कर ही सो जाता है और रात में भूतिया समोसे वाला हाथ में समोसे की प्लेट लेकर गाउं में घूमता है ओ गाउं वालों जरा खिड़की खोल कर कोई हमारे भी दर्शन कर लो हम भी तो तुम्हारे अपने हैं एक बार तु दर्शन कर लो हमारे ये मेरे बनाए हुए गर्मा गरम समोसे तो चकलो एक बार पर किसी के भी घर की खिड़की नहीं खुली होती कोई बात नहीं मैं खुद ही देख लेता हूँ कि आज कौन मरेगा मेरे हाथों से ऐसा तो को ही नहीं सकता कि आज मैं खाली हाथ यहां से जाऊँ तब ही भूत की नजर राजन की खिड़की की तरफ पढ़ती है फिर समोसों की खुश्पू खिड़की से होते हुए कमरे में राजन तक पहुँच जाती है समोसों की खुश्पू पहुचते ही राजन आकर्शित हो जाता है राजन खुश्पू की साथ साथ बाहर आने लगता है और राजन जैसे ही घर से बाहर आता है वो समोसे वाला भूत उसे पकर लेता है और उसे अपनी समोसों की दुकान पर उठा कर ले जाता है आज का शिकार खिल ही गया यह सब देखकर राजन जैसे थर थर कापने लगता है और पसीना पसीना हो जाता है मुझे मुझे मत पारो मुझे ताने दो मुझसे बहुत पड़ी गलती हो गई चो मैंने अपने दोस्तों की बात नहीं मानी पार खिर्टी खोल कर सो गया मैं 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 तुम्हारा सारा काम कर दूँगा जाड़ू पोच्छा बरतन जो कराना चाहते हो करा लो पर मुझे जाने दो मुझे जाने था नहीं नहीं बिल्कुल नहीं अब कोई फायदा नहीं जब तक मैं पूरे गाउवालों का अपने इन हाथों से नहीं मार देता अब तक मुझे नहीं मिलेगा राजन भूत के आगे बहुत गिरगडाता है पर भूत के आगे उसकी एक नहीं चलती जैसे ही वो अपने लंबे लंबे नाखून उसके सीने में घोपने वाला होता है तब ही उस भूत को राजन के गले में पड़ा ताबीज दिख जाता है और भूत ताबीज देखकर चौ माने बताया था जब मैं बहुत छोटा था मेरे पिताजी ने मुझे ये तावीज पहनाया था पर वो अब इस दुनिया में नहीं है ये बात सुनते ही भूत की आँखों में आशु आ जाते है ये तावीज मेरा है और मैं तुम्हारा पिता हुँ मैं कुछ समझा नहीं राजन को कुछ भी समझ नहीं आता तब भूत पूरी बात बताता है कि कैसे वो भूत बना बेटा, आज से बहुत साल पहले गाओ में मेरी समोसी की दुकान हुआ करती मेरी समोसों के चर्चे दूर दूर तक पहले हुए थे एक दिन, एक दिन सरपंच के बेटे ने भी समोसों की दुकान मेरी दुकान के बिलकुल सामने खोल ली पर उसके बनाए समोसे स्वादिष्ट नहीं थे पर पासी भी बहुत थे इस वजह से सभी उसके बनाए समोसे नहीं खरीटते थे मेरे बनाए समोसे ताजा और स्वादेश्ट होते थे और उसकी खुश्बू से ही लोग अपने आप मेरे दुकान पर ठीचे चले आते थे और कई कई समोसे खा जाते थे और तो और अपने घर के लिए भी रखवा कर ले जाते थे इस वजह से सरपंच का लड़का मुझसे बहुत चड़ता था एक दिन उसने मुझे रास्ते से हटाने की योजना बनाई और चुपचाप मेरी दुकान में आग लगा दी और दुकान के साथ मुझे भी चला कर मार दिया और मैं मैं भूट बढ़ गया तब चब तक मैं उसे मार नहीं देता मेरी आत्मा को शान्ती नहीं मिलेगी पिता जी अगर आपकी मौट सरपंच के बैटे की वजह से हुई है तो आप गाउवालों को क्यों मार रहे हो बेटा जब मेरी दुकान में आग लगी थी तब किसी ने भी मेरी मदद नहीं की सभी खड़े खड़े देख रहे थी बस इसलिए मैं इस सब को मार दूँगा पर मैं अभी तक सरपंच के बेटे को मार कर अपना बदला नहीं ले पाया क्योंकि वो अपने घर को हमेशा बंद रखता है कभी थी बाहर नहीं आता पता जी मैं इसमें आपकी मदद कर सकता हूं पर आप उससे वादा करो कि आप गाउवालों को नहीं मारेंगे भूतिया समोसे वाला राजन की बात मान लेता है और फिर राजन पूरी योजना बनाता है कि कैसे सरपंच के लड़के को घर से बाहर निकाला जाए योजना के हिसाब से एक दिन राजन चुपके से सरपंच के घर की खिड़की पर समोसे से भरी प्लेट रखाता है कुछ तेर बाद सरपंच का बेटा समोसे की खुश्बू से आकर्षित हो जाता है और घर से बाहर आ जाता है अब मैं तुझे मार कर अपना बदला लूँगा पर तुम मुझे मारना क्यों चाहते हो और इस राजन को तुम कुछ भी नहीं कर रहे क्योंकि तुम मेरे कातिल हो तुमने मुझे मारा है इसने नहीं और गाउवाले भी निर्दोश हैं मैं और तुम्हारा कातिल कौन हो तुम इसके बाद भूत अपने असली रूप में आ जाता है बंसी तुम ठीक पैचाना बंसी हूँ मैं तुमने मुझे जला कर मार डाला था याद आया तुम देखो बंसी बंसी भाई देखो मुझे मार कर दो मुझे भाब बड़ी गल्टी हो गई थी और उसके बाद से उस भूत ने कभी भी किसी को परिशान नहीं किया